हादिक पंडिया को चोट लगी हुई है निश्वत तोर पर उनके साथ कुछ गड़बढ है ऐसा दावा किया है कॉमेंटेटर और न्यूजिलेंड के पूर बोलर साइमेंट डूल ने डूल ने अपने डावे के सपोर्ट में कुछ तरक भी दिये डूल का कहना है कि हादिक ने 11 अप्रेल गुरुवार को आसीबी के खिलाफ एक ओवर डाला था पारेकर दसवा ओवर ने कर आये हादिक ने तेरा रन लुटाए और फिर दुबारा बोलिंग पर नहीं लौटी डूल ने हादिक के बारे में बात करते हुए एक क्रिक बस पर कहा आप जाते हैं और पहले केम में बोलिंग की शुरुआत करते हुए एक स्टेटमेंट देते हैं और फिर आपकी जरूरत नहीं है उन्हें चोट लगी है मैं बोल रहा हूँ कि उनके साथ कुछ तो गड़बढ है वो इसे स्विकाल नहीं कर रही है लेकिन शित तौर पर उनके साथ कुछ गडबढ है ऐसा मेरा मानना है डूले ये भी कहा कि हादिक के लिए स्पेशलिस्ट वैटर की रूप में टीम इंडिया में जगह बना पाना असान नहीं होगा हादिक से भी इस मामले पर सवाल हो चुकी है दिली के खिलाफ बोलिंग ना करने पर उनसे सवाल हुआ था जवाब में हादि में सवाल होने पर वो बोले सब सही है सही वक्त आने पर बोलिंग करूंगा सब काबू में था इसलिए बोलिंग की जरूरत नहीं पड़ी बतादी कि हादिक हाल ही में चोट से वापस लोटे है वंडे वर्लकप 2023 के दौरान उन्हें चोट लगी थी इस चोट के चलती वो प कमाल की फॉर्म में चल रही है और उनका नाम भी वर्लकप टीम के लिए सामने आ रहा है इतना ही रही रियान पराग और अभिशेक शर्मा जैसे यंग्स्टर्स भी आई पेल दोहजार चौबिस में पहतरीन टच में है ऐसे में हाद एक को टीम में एंट्वी के लिए कुछ कमाल करना होगा इस वीडियो में बस इतना ही इस वीडियो के लिए स्क्रिप्टिंग की है सूरज ने मैं हूँ गरिमा स्पोर्ट्स जुड़ी खबरों के लिए आप लोग देखते रहे है ललन टॉप स्पोर्ट्स शुक्रिया